Hello friends, welcome back to our channel arnavclasses में। तो आज के वीडियो में हम b.Ed second year के पेपर का सोल्यूशन लेकर आए हैं 2021-22 का, जो यानी कि आज हुआ था। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो सबसे पहला हमारा इसमें प्रश्न है, वैदिक कालीन पर पठ्याचार में इसका अध्ययन सम्मिलित नहीं था। तो इसमें यज्ञादि का अध्ययन सम्मिलित नहीं था। इसका सही ऑप्शन हो जाएगा बी। इसके बाद हमारा सेकंड क्वेश्चन है, बौद्ध काल में शिक्षा का माध्यम कौन सी भाषा थी? तो बौद्ध काल में शिक्षा का माध्यम पाली भाषा थी। इसका सही ऑप्शन हो जाएगा बी, पाली। इसके बाद हमारा सेकंड है, माध्यान्ह भोजन कार्यक्रम किसके लिए है? तो इसका सही ऑप्शन हो जाएगा सी, प्राथमिक विद्यालय के बच्चों के लिए। तो इसके बाद हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन फोर है, भारत में सर्वप्रथम किस विश्वविद्यालय ने पत्राचार शिक्षा की शुरुआत की थी? तो इसका सही ऑप्शन हो जाएगा डी, राजस्थान। इसका सही ऑप्शन हो जाएगा डी। इसके बाद ये आपका इधर इंग्लिश में दिया गया है, आप लोग इंग्लिश का होगा तो आप लोग इंग्लिश से पढ़ लेंगे। इसके बाद हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन फाइव है, वुड एबट समिति का कार्य क्षेत्र था। तो इसका सही ऑप्शन हो जाएगा सी, ए व बी दोनों, सामान्य शिक्षा व्यावसायिक शिक्षा दोनों ही थे। इसके बाद हमारा सिक्स क्वेश्चन है, इसके बाद हमारा सिक्स क्वेश्चन कह रहा है, निम्नलिखित में से कौन सी संस्था भारत में विद्यालयी शिक्षकों की व्यावसायिक वृद्धि के लिए उत्तरदायी है? तो इसका सही ऑप्शन हो जाएगा सिक्स का C, N C E R T. इसके बाद हमारा क्वेश्चन नंबर सेवन है, सूची फर्स्ट व सूची का मिलान करें। तो हम इसका ऑप्शन आपको बताए दे रहे हैं, मिलाए दे रहे हैं। तो यूजीसी का हो जाएगा क्या? यूजीसी को हो जाएगा उच्चतर अध्ययन संस्थाओं को प्रत्यायन प्रदान करना। इसके बाद ऑप्शन है सेकंड है एन ए ए सी का क्या हो जाएगा? तो एन एन ए सी का हो जाएगा शिक्षा संस्थाओं, एन ए सी का होगा शिक्षा शिक्षक शिक्षा संस्थाओं के मानकों का विनिमय। इसके बाद सी ए बी ई, तो सी ए बी ई का हो जाएगा शिक्षा की नई नीति व इसके कार्यक्रम तैयार करना। इसके बाद लास्ट ऑप्शन बचता है फोर एन सी टी, तो उच्च शिक्षा के मानकों का पालन एवं इसका विनिमय। तो ये आप लोग भर लेंगे इसके ऑप्शन के हिसाब से क्या करना था। इसके बाद क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट है, क्वेश्चन नंबर एट है हमारा, ब्रिटिश सरकार ने शिक्षा में सुधार के लिए सैडलर आयोग की स्थापना कब की? तो इसका सही ऑप्शन हो जाएगा सैडलर आयोग की स्थापना उन्नीस सौ नाइनटीन सेवनटीन में की थी। इसका सही ऑप्शन हो जाएगा सी। इसके बाद है अगला है हमारा प्रश्न, डी आई ई टी का अर्थ है। तो इसका सही ऑप्शन हो जाएगा बी, जिला शिक्षा एवं प्रशिक्षण संस्थान। इसके बाद question number next ten question है हमारा, प्रारंभिक शिक्षा के सार्वभौमिकीकरण के लिए भारत में अपनाई गई रणनीति है। तो इसका सही ऑप्शन क्या हो जाएगा? उपर्युक्त सभी। इसका डी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, उपर्युक्त सभी। सार्वभौमिक नामांकन, सार्वभौमिक प्रतिधारण, स्कूली शिक्षा के लिए सार्वभौमिक प्रावधान। इसके बाद है हमारा अगला प्रश्न, विश्वविद्यालय स्वायत्तता का अर्थ है, तो इसका सही ऑप्शन हो जाएगा इनमें से कोई नहीं। इसके बाद क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व है हमारा, सूची का मिलान कीजिए। तो आपको सूची का मिलान करना है। तो चलिए इसका पहला है आर्य सत्य, तो आर्य सत्य का है जीवन में दुख। इसके बाद है द्वादश निदान, तो द्वादश निदान का हो जाएगा हमारा समाधि। और अष्टांग मार्ग का हो जाएगा नाम रूप, तो इसका हो जाएगा नाम रूप। इसके निर्माण का मतलब सम्यक व्यायाम, तो इसके ये ऑप्शन हो जाएंगे। इसके बाद क्वेश्चन नंबर एट थर्टीन है हमारा, 1948 में गठित यूजीसी के लिए किसने सुझाव प्रस्तुत किया? तो इसका सही ऑप्शन हो जाएगा राधा कृष्ण आयोग ने। इसके बाद है क्वेश्चन नंबर फोर्टीन, शिक्षक अवसरों की समानता किसके द्वारा संभव है? तो इसका सही ऑप्शन हो जाएगा ए, बिना किसी भेदभाव के सभी के लिए शैक्षणिक संस्थाओं के पोर्टल का विस्तार करना। सही ऑप्शन हो जाएगा ए। इसके बाद हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन फिफ्टीन है, भारतीय संदर्भ में शारदा अधिनियम क्यों महत्वपूर्ण है? तो ये लड़कियों के बाल विवाह पर रोक लगाता है। इसका सही ऑप्शन हो जाएगा सी, ये लड़कियों की बाल विवाह पर रोक लगाता है। इसके बाद है क्वेश्चन नंबर 2021 की जनगणना के अनुसार भारत में कुल साक्षरता दर है, तो इसका सही ऑप्शन हो जाएगा सी, चौहत्तर परसेंट। इसके बाद है अगला हमारा प्रश्न, एस एस ए के तहत वी ई सी का मतलब है, तो इसका मतलब क्या है? उपर्युक्त में ऊपर में से कोई नहीं, इसका कोई नहीं ऑप्शन, ऑप्शन डी सही हो जाएगा। इसके बाद है क्वेश्चन नंबर एटीन है, तकनीक शिक्षा पर खर्च कम करने के लिए क्या हमें करना चाहिए? तो इसका सी ऑप्शन हो जाएगा, कंपनियों के माध्यम से सूचिता प्रशिक्षण प्रदान कराना आवश्यक है। तो इसका सही ऑप्शन हो जाएगा सी। इसके बाद है question number nineteen, E I G N O U की स्थापना कब हुई? तो ये नाइनटीन एट्टी फाइव में हुई थी। इसका ऑप्शन ए सही हो जाएगा। इसके बाद है अगला प्रश्न है, दूरस्थ शिक्षा के संदर्भ में क्या सही नहीं है? तो ये निश्चित समय ऑप्शन ए सही नहीं है, तो सही ऑप्शन हो जाएगा ए। इसके बाद क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन है, आप लोग इसे पढ़ लेंगे, तो इसका सही ऑप्शन क्या हो जाएगा? ए, राधाकृष्ण आयोग, इसका ऑप्शन सही ए हो जाएगा। इसके बाद है अगला प्रश्न, शिक्षा का अधिकार अधिनियम कब से प्रभावी हुआ? तो ये एक अप्रैल 2009 से प्रभावी हुआ था। इसके बाद अगला प्रश्न है हमारा, निम्न शिक्षा निम्नलिखित में से क्या नहीं है? तो ये इसका सही ऑप्शन हो जाएगा प्रत्यक्ष लाभ, सही ऑप्शन ए सही हो जाएगा। इसके बाद क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर है, विद्यालय का शिक्षा का साधन है औपचारिक। इसके बाद क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फाइव है, भारत में मुस्लिम कालीन शिक्षा का काल था, तो इसका सही ऑप्शन हो जाएगा डी, बारह सौ ईस्वी से सत्रह सौ ईस्वी तक। इसके बाद है अगला प्रश्न ट्वेंटी सिक्स, वैदिक कालीन शिक्षा संस्थाओं के रूप थे, तो इसका सही ऑप्शन हो जाएगा ए, गुरुकुल। इसके बाद क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सेवन है, आधुनिक भारतीय शिक्षा की आधारशिला किसके द्वारा रखी गई थी? तो ये मिशन मिशनरियों यानी कि मशीनरी के शिक्षक प्रयासों से रखी गई थी। इसका ऑप्शन ए सही हो जाएगा। इसके बाद क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी एट है, बौद्ध धर्म के संप्रदाय हैं, तो इसका सही ऑप्शन हो जाएगा सी उपर्युक्त सभी, इसमें हीनयान और महायान दोनों आते हैं। इसके बाद क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी नाइन है, दूरस्थ शिक्षा प्रणाली से b.Ed कार्यक्रम की अवधि है, तो इसका सही ऑप्शन हो जाएगा एक वर्ष, ऑप्शन ए करेक्ट हो जाएगा। इसके बाद है अगला प्रश्न, भारत में प्राथमिक शिक्षा सर्वप्रथम किस राज्य से अनिवार्य की गई थी? तो इसका सही ऑप्शन हो जाएगा सी बड़ौदा से। इसके बाद है अगला प्रश्न, मुक्त एवं दूरस्थ अधिगम के b.Ed कार्यक्रम का मुख्य उद्देश्य है, तो आप प्रशिक्षित शिक्षकों को प्रशिक्षण देना, तो इसका सही ऑप्शन ये हो जाएगा। इसके बाद क्वेश्चन नंबर थर्टी टू है, भारत में सरकारी सेवाओं में नियुक्ति हेतु किस वर्ष अंग्रेजी को अनिवार्य विषय बनाया गया? तो इसका सही ऑप्शन हो जाएगा एटीन ट्वेल्व। इसके बाद है अगला प्रश्न, साइमन कमीशन ने शिक्षा के क्षेत्र में हुए विकास की समीक्षा के लिए किस समिति की स्थापना की? तो इसका सही ऑप्शन हो जाएगा ए हार्टोग समिति की स्थापना की। इसका ऑप्शन क्या सही हो जाएगा? ए हार्टोग समिति। इसके बाद क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट है हमारा, इसके बाद क्वेश्चन नंबर थर्टी फोर है, मुक्त शिक्षा संस्थान औपचारिक शिक्षा संस्थानों से भिन्न होते हैं, तो इसका सही ऑप्शन क्या हो जाएगा? तो इसका सही ऑप्शन क्या हो जाएगा? डी, मुक्त शिक्षण संस्थानों द्वारा शिक्षण प्रक्रिया को सीखने की तुलना में अधिक महत्व दिया जाता है, ऑप्शन डी करेक्ट हो जाएगा। इसके बाद है, विश्व भारती की स्थापना का श्रेय किसे जाता है? तो विश्व भारती स्थापना का श्रेय रविंद्रनाथ टैगोर को जाता है, इसका डी ऑप्शन सही हो जाएगा। इसके बाद है अगला प्रश्न, पवज्जा संस्कार के पश्चात बालक को कहा जाता था, तो पवज्जा संस्कार के पश्चात बालक को भिक्षुक कहा जाता था, ऑप्शन बी करेक्ट हो जाएगा। इसके बाद अगला प्रश्न है थर्टी सेवन, भारतीय शिक्षा का मैग्ना कार्टा किसे कहा जाता है? तो भारतीय शिक्षा का मैग्ना कार्टा किसे कहा जाता है? तो इसका सही ऑप्शन हो जाएगा सी वुड डिस्पैच को कहा जाता है। इसके बाद क्वेश्चन नंबर थर्टी एट है, मदरसा शब्द की उत्पत्ति किस शब्द से हुई? इसका ऑप्शन बी करेक्ट हो जाएगा, दरस से हुई। इसके बाद अगला प्रश्न है हमारा थर्टी नाइन, बौद्ध शिक्षा प्रणाली में उच्च शिक्षा में प्रवेश से पूर्व संस्कार किया जाता था, तो ये पवज्जा संस्कार में किया जाता था। सही ऑप्शन हो जाएगा ए पवज्जा संस्कार। इसके बाद अगला प्रश्न है, भारत में शिक्षा के सार्वभौमिकरण में मुख्य बाधा है निर्धनता, सामाजिक पिछड़ना, निरक्षरता, उपर्युक्त सही। तो इसका सही ऑप्शन हो जाएगा डी, उपर्युक्त सभी। ये सभी कारण हैं जो सार्वभौमिकरण में मुख्य बाधा हैं। इसके बाद अगला प्रश्न है हमारा, एनसीईआरटी का मुख्य कार्य राज्य के शिक्षा विभागों के साथ विस्तार कार्य करना है जो कि डॉट डॉट सुधार के इर्द गिर्द केंद्रित है। तो ये उच्च शिक्षा के सुधार के इर्द गिर्द है। इसके बाद एडम रिपोर्ट की मुख्य संस्तुति क्या थी? यानी कि एडम रिपोर्ट की मुख्य संस्तुति क्या थी, तो ये आपको बताना है। तो इसका सही ऑप्शन क्या हो जाएगा? सार्वजनिक शिक्षा के प्रचार प्रसार के लिए सुझाव। तो इसका सही ऑप्शन डी हो जाएगा। इसके बाद क्वेश्चन नंबर हमारा फोर्टी थ्री है, अठारह सौ तेरह के आज्ञा पत्र के अनुसार जनसाधारण शिक्षा हेतु कितनी धनराशि निर्धारित की गई है? तो इसका सही ऑप्शन हो जाएगा तीन लाख रुपए। इसके बाद है अगला प्रश्न, राष्ट्रीय शिक्षा आयोग के अध्यक्ष कौन थे? तो इसका सही ऑप्शन हो जाएगा डॉक्टर दौलत सिंह काठो कोठारी। इसके बाद है अगला प्रश्न, बुनियादी शिक्षा को इस नाम से भी जानते हैं, तो नई तालीम के नाम से भी जाना जाता है। तो इसका ऑप्शन डी करेक्ट हो जाएगा। इसके बाद है अगला प्रश्न, शिक्षा के समान अवसरों की अवधारणा का निम्न में से किसी एक से संबंध नहीं है। तो इसका सही ऑप्शन हो जाएगा पब्लिक विद्यालय से। इसका बी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। इसके बाद क्वेश्चन नंबर फोर्टी सेवन है, जन शिक्षण निलयम किससे संबंधित है? तो जन शिक्षण निलयम किससे संबंधित है? तो ये तकनीकी शिक्षा से संबंधित, इसका ऑप्शन बी करेक्ट हो जाएगा। इसके बाद आपको मिलान करना है, तो ये मिलान दिया गया, आप लोग देख लेंगे। इसके बाद क्वेश्चन नंबर फोर्टी नाइन है, मैं बालक की शिक्षा का आरंभ लाभप्रद हस्तकला से करना चाहता हूँ और उसे आरंभ से ही शिक्षा के योग्य बनाना चाहता हूँ। इस प्रकार प्रत्येक विद्यालय आत्मनिर्भर हो सकता है। शर्त यह है कि इन स्कूलों को निर्माण का कार्य राज अपने हाथ में ले ले। यह कथन किसका है? तो ये कथन किसका था? महात्मा गांधी का था। महात्मा गांधी का कथन था। इसके बाद है क्वेश्चन फिफ्टी है हमारा, नेहरू ग्राम भारती क्या है? तो ये एक शैक्षणिक सांस्कृतिक संगठन है। में इसका हो जाएगा ऑप्शन एक मानित विश्वविद्यालय है, तो इसका ऑप्शन सी करेक्ट हो जाएगा। इसके बाद है अगला प्रश्न, ऑपरेशन ब्लैक बोर्ड का संबंध है, तो इसका सही ऑप्शन हो जाएगा न्यूनतम शिक्षा सुविधाओं से, इसका सही ऑप्शन बी करेक्ट हो जाएगा। इसके बाद क्वेश्चन नंबर फिफ्टी टू है हमारा, भारत में शिक्षा के इतिहास में निम्नांकित महत्वपूर्ण प्रभावों को कालिक क्रम में व्यवस्थित कीजिए। तो इसका सही ऑप्शन हो जाएगा B B C A D. इसके बाद है अगला प्रश्न, कोठारी कमीशन द्वारा प्रस्तुत रिपोर्ट का शीर्षक था, तो इसका था शिक्षा और राष्ट्रीय प्रगति का, इसका सही ऑप्शन ए हो जाएगा। इसके बाद क्वेश्चन नंबर फिफ्टी फोर है, किस आयोग ने पंचमुखी कार्यक्रम प्रस्तुत किया था? तो राष्ट्रीय ज्ञान आयोग ने किया था। नहीं, इसका सही ऑप्शन हो जाएगा कोठारी आयोग ने, इसका ऑप्शन सी करेक्ट होगा, डी नहीं, इसका सही ऑप्शन होगा सी। इसके बाद क्वेश्चन नंबर फिफ्टी फाइव है, भारतीय शिक्षा प्रणाली का आरंभ किससे माना जाता है? तो ये वेदों से माना गया है। इसके बाद अगला प्रश्न है फिफ्टी सिक्स, अपरा विद्या किससे संबंधित थी? अपरा विद्या आध्यात्मिक विकास से संबंधित थी। इसके बाद है अगला प्रश्न, दस शिक्षा पदानी किस काल की शिक्षा से संबंधित है? तो ये मुस्लिम कालीन शिक्षा से संबंधित, ऑप्शन सी करेक्ट हो जाएगा। इसके बाद अगला फिफ्टी एट हमारा प्रश्न है, प्राच्य पाश्चात्य शिक्षा विवाद का प्रारंभ कहाँ से हुआ? तो ये अठारह सौ तेरह ईस्वी के आज्ञा पत्र से प्रारंभ हुआ था, ऑप्शन ए करेक्ट हो जाएगा। इसके बाद क्वेश्चन नंबर फिफ्टी नाइन है, किस शिक्षा व्यवस्था में सिद्ध रस्म नामक पुस्तक का अध्ययन करना होता था? तो इसका सही ऑप्शन हो जाएगा बुद्धकालीन शिक्षा में। इसके बाद है अगला सिक्सटी प्रश्न है हमारा, यह कथन किसका है? शैक्षिक स्तर यदि एक बार गिर जाता है तो प्रयास करने पर भी नहीं उठता और उस पर ग्रेशम का नियम लागू हो जाता है। तो इसका सही ऑप्शन हो जाएगा एस एन मुखर्जी, इसका ऑप्शन डी करेक्ट हो जाएगा। इसके बाद क्वेश्चन नंबर सिक्सटी वन है, भारत में द्वैत शासन व्यवस्था कब से प्रारंभ हुई? भारत में द्वैत शासन व्यवस्था उन्नीस सौ इक्कीस ईस्वी से प्रारंभ हुई, ऑप्शन बी करेक्ट हो जाएगा। इसके बाद सिक्सटी टू हमारा है प्रश्न, शैक्षिक शिक्षा में इंटर्नशिप कार्यक्रम का उद्देश्य है। तो इसका सही ऑप्शन हो जाएगा प्रशिक्षण संस्थाओं में शिक्षक अध्यापकों की सहायता। इसके बाद क्वेश्चन नंबर सिक्सटी थ्री है हमारा, एक वेद के अध्ययन के लिए कितना समय निर्धारित है? तो एक वेद के अध्ययन के लिए अठारह आठ वर्ष समय निर्धारित है। इसके बाद क्वेश्चन नंबर सिक्सटी फोर है हमारा, बौद्धकालीन शिक्षा की विशेषता है। तो बौद्धकालीन शिक्षा की विशेषता उपर्युक्त सभी है, ऑप्शन डी करेक्ट हो जाएगा। इसके बाद क्वेश्चन नंबर सिक्सटी फाइव है, वैदिक कालीन शिक्षा पद्धति थी, तो इसका सही ऑप्शन हो जाएगा मौखिक, ऑप्शन ए करेक्ट हो जाएगा। इसके बाद अगला प्रश्न है, पराविद्या का प्रमुख उद्देश्य था आध्यात्मिक विकास करना, ऑप्शन डी करेक्ट हो जाएगा। इसके बाद क्वेश्चन नंबर सिक्सटी सेवन है हमारा, शिक्षा में अधोगामी निस्पंदन सिद्धांत का प्रतिपादक किसे माना गया है? तो इसका सही ऑप्शन हो जाएगा सी लॉर्ड मैकाले को। इसके बाद क्वेश्चन नंबर सिक्सटी एट है हमारा, विश्वविद्यालय अनुदान आयोग की स्थापना कब हुई? तो इसका सही ऑप्शन हो जाएगा डी नाइनटीन फिफ्टी सिक्स में। इसके बाद हमारा अगला प्रश्न है, डी स्कूलिंग सोसाइटी पुस्तक के लेखक हैं। तो इसका सही ऑप्शन हो जाएगा जॉन हाल्ट। इसके बाद अगला प्रश्न है सेवेंटी, एन ए ए सी का मुख्यालय कहाँ है? तो एन ए सी सी का मुख्यालय बंगलौर में है। इसके बाद हमारा अगला प्रश्न है सेवेंटी वन, जरा सेवेंटी वन प्रश्न, इसके बाद हमारा सेवेंटी वन प्रश्न है, राष्ट्रीय माध्यमिक शिक्षा अभियान का प्रारंभ कब से हुआ? तो ये मार्च 2009 से प्रारंभ हुआ था। इसके बाद भारत में, चलिए इसके बाद अगला प्रश्न और एक प्रश्न रह गया है, वो भी कर लेते हैं। इसके बाद क्वेश्चन नंबर सेवेंटी टू है, भारत में प्रौढ़ शिक्षा हेतु निर्धारित आयु वर्ग है पंद्रह से पैंतीस वर्ष तक। इसके बाद ये स्लाइड थोड़ी उल्टी हो गई, इसलिए ये आपको प्रश्न दिखाई दे, इसमें जो टिक लगे हुए वो सही हैं, तो आप लोग देख लेंगे। अगर आपको वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें, चैनल पर पहली बार आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें, क्योंकि हम आपके लिए ऐसे वीडियो लाते हैं। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, चैनल पर पहली बार हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें। हम आपके लिए ऐसे वीडियो लाते हैं। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।